सुप्रभात बच्चों, आज मैं कक्षा छः को संस्कृत में पाठ आठ पढ़ा रहा हूँ। सभी बच्चे ध्यानपूर्वक समझिए। सबसे पहले पाठ का नाम है सूक्तिस्तबकः। तो सूक्तिस्तबकः का मतलब होता है अच्छे विचारों का समूह। ठीक है, पाठ में आगे देखो, बालादपि ग्रहीतव्यम युक्त मुक्तम मनीषभिः रवेरा विषये किम न प्रदीपस्य प्रकाशनम। बालादपि मूर्ख बच्चों से गृहीतव्यम ग्रहण करना, युक्त मुक्तम, युक्त मुक्तम उचित, उचित कहा गया है, मनीष भी बुद्धिमानों के द्वारा। तो इसमें कहा गया है कि बुद्धिमानों के द्वारा मूर्ख बच्चों से उचित बातों या कार्यों को भी ग्रहण करना चाहिए। ठीक है, रव, रवेरा विषय किम न प्रदीपस्य प्रकाशनम। जिस प्रकार सूर्य के न रहने पर दीपक का प्रयोग करके हम प्रकाश को ग्रहण करते हैं, उसी प्रकार हम, ठीक है, मूर्ख बच्चों से भी अच्छी बातों को ग्रहण करना चाहिए या बुद्धिमानों को ग्रहण करना चाहिए। पुस्तके पठितः पाठः जीवने नैव साधितः किम किम भवेत तेन पाठेन जीवने यो न सार्थकः। पुस्तक में पढ़ा हुआ पाठ, पुस्तके पठितः पाठः, पुस्तक में पढ़ा गया पाठ या पढ़ा हुआ पाठ, ठीक है। तो पुस्तक में क्या पढ़ते हैं हम? ज्ञान की चीजें पढ़ती हैं। जीवने नैव साधितः, यदि जीवन में उपयोग नहीं किया है, ठीक, किम भवेता तेन पाठेन जीव जीवने यो न सार्थकः। तो अतः जो पाठ जीवन में सार्थक या उपयोगी नहीं है तो उस पाठ, उस पढ़े हुए पाठ का क्या लाभ है। यदि हमने किसी पाठ को पढ़ा है, उसको हमने समझा नहीं, उसकी बातें हमने ग्रहण नहीं करी पाठ के, तो हमें उस पाठ को पढ़ने से क्या लाभ है। ठीक है। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति मानवाः तस्मात् प्रियं हि वक्तव्यं वचने का दरिद्रता। प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य बोलने से, सर्वे मीन्स सभी, तुष्यन्ति मानवाः प्रसन्न, तुष्यन्ति मीन्स प्रसन्न होते हैं, मानवा मीन्स लोग, मनुष्य। तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। ठीक है, तो इसमें क्या है, इसलिए प्रसन्न होते हैं, इसलिए हमें प्रिय या मधुर वाणी बोलना चाहिए। प्रिय बोलने में क्या गरीबी है और क्या कंजूसी करना है, इस प्रकार से हमें क्या है, अच्छी वाणी मधुर वाणी बोलना चाहिए, प्रिय बोलना चाहिए। गच्छन् पिपीलिको याति योजनानां शतान्यपि अगच्छन् वैन तो तोयपि मदमेकं न गच्छति। गच्छना मनी जाता या जाते हैं, चलती हुई चींटी भी सैकड़ों कोस चली जाती है। पीपल के यदि योजना शतान्यपि, शतान्य मनी सैकड़ों, ठीक है, कोस चली जाती है। आगच्छन वैनते योपि पदमेकम न गच्छति। ठीक है, तो चलती हुई चींटी भी सैकड़ों कोस चली जाती है, परंतु चलता हुआ गरुड़, जो गरुड़ होता है, ठीक है, एकदम भी नहीं जा पाता। अतः सदैव आगे बढ़ता ही रहना चाहिए, हमें कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। अपने कदम से कदम मिला करके हमें एक लगन से आगे चलना चाहिए, जैसे चींटी का उदाहरण दिया गया है। ठीक है, आगे काकः कृष्णा पिकः कृष्ण को भेद पिक काकयो वसंत समय प्राप्ते काकः काकः पिकः पिक। कौ इसमें लिखा है काकः मीन्स कौवा, कृष्णा मीन्स काला, पिकः कृष्णा तो कोयल भी कृष्ण काली होती है। को भेद पिक काकयो, इन दोनों में फिर क्या भेद है? तो फिर इन दोनों में क्या भेद है? कौवा भी काला है, कोयल भी काली है, तो दोनों में क्या भेद है? वसंत समय प्राप्ते, वसंत के समय वसंत ऋतु जब आती है, जब वसंत ऋतु आने पर, ठीक है, तो काकः प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः, तो पता वसंत ऋतु आने पर पता चलता है कि कौवा तो कौवा ही होता है और कोयल कोयल ही होती है। ठीक है, तो पाठ यहाँ पर समाप्त होता है। सभी बच्चों को ध्यानपूर्वक समझ में आया होगा। यदि कोई दिक्कत परेशानी होती है तो मुझे कॉल करके या मैसेज करके पूछ सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद सभी बच्चों को।